तो बच्चों, हम Vistas बुक का चैप्टर फर्स्ट पढ़ रहे थे जिसका नाम है The Third Level. Last video में बच्चों हमने पढ़ा था कि जो नरेटर है हमारी स्टोरी के, जिनका नाम है चार्ली, वो अपना एक एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कर रहे थे कि कैसे वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पे पहुँच जाते हैं। तो लास्ट में हमने पढ़ा था कि वो जब सेकंड लेवल पे थे तो वहाँ वो एक डोरवे में से जाते हैं और उसके बाद वो बिल्कुल लॉस्ट हो जाते हैं और एक कॉरिडोर में वो चले जाते हैं और वो कॉरिडोर उन्हें कहाँ लेके आ जाता है, एक ऐसी जगह लेके आ जाता है जहाँ पे सब कुछ उन्हें बहुत अजीब लगता है। उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि वो एटीन नाइन्टीज़ में पहुँच गए हों। वहाँ जितने भी व्यक्ति थे, सबकी जो ड्रेसेस थी, सबकी जो हेयर स्टाइल थी, वो उनको बिल्कुल पुराने समय की लगती है। और यहाँ तक कि जब उन्होंने वहाँ का जो इंजन देखा वो भी कैसा था, स्टीम इंजन लोकोमोटिव, जो कि पुराने समय में यूज़ होता था। तो ये सब देख के जो चार्ली हैं वो कहते हैं कि ये सब देख के मैं जान गया था, मैं समझ चुका था। तो वो क्या जान गए थे और वो एक्चुअल में कहाँ पहुँच चुके थे, ये हम पढ़ेंगे इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं second part of our chapter The Third Level. To make sure, I walked over to a newsboy and glanced at the stack of papers at his feet. तो लास्ट में हमने पढ़ा था ना, चार्ली कह रहे हैं कि वो सब कुछ देख के मैं जान गया था। तो उनके मन में डाउट था, वो जान चुके थे कि वो कहाँ आ गए हैं, लेकिन फिर भी वो अपने डाउट को बिल्कुल दूर करना चाहते थे, बिल्कुल श्योर होना चाहते थे। तो बिल्कुल श्योर होने के लिए वहाँ पे स्टेशन पे जो न्यूज़ बॉय होते हैं, तो वहाँ पे एक न्यूज़ बॉय था, उस न्यूज़ बॉय के पास वो जाते हैं, यानी कि वो व्यक्ति जो कि न्यूज़पेपर बेचता है उस व्यक्ति के पास वो जाते हैं। एंड ग्लांस्ड, और वहाँ जाके वो ग्लांस यानी ध्यान से एक टक वो देखते हैं किसकी तरफ, उस स्टैक, उस ढेर की तरफ, जो ढेर किसका था, न्यूज़पेपर्स का, और वो कहाँ रखा था, उसके पैरों के पास में। तो उस स्टेशन पे एक व्यक्ति था जो कि न्यूज़पेपर बेच रहा था और उसके पैरों के पास में बहुत सारे न्यूज़पेपर का एक ढेर रखा हुआ था। तो जब भी हम जाते हैं स्टेशन पे, हम देखते हैं ना, जो डेली के पेपर होते हैं वो स्टेशन पे बेचे जाते हैं। तो इसीलिए राइटर जो थे वो अपना डाउट दूर करने के लिए, बिल्कुल श्योर होने के लिए वहाँ तक जाते हैं। तो वो देखते हैं जो ढेर पड़े हुए न्यूज़पेपर थे उनकी तरफ। इट वॉज द वर्ल्ड, और वो क्या देखते हैं कि वो जो न्यूज़पेपर का ढेर था वो न्यूज़पेपर कौन सा था, उसका नाम था द वर्ल्ड। तो बच्चों इस तरह का द वर्ल्ड टाइटल वाला वो न्यूज़पेपर, अ, का जो वहाँ पे ढेर था वो ये था। And the World hasn't been published for years. तो जब उन्होंने नाम पढ़ा कि ये कौन सा न्यूज़पेपर है, द वर्ल्ड न्यूज़पेपर था, तो वो पढ़ते ही उनके दिमाग में क्या आता है कि अरे ये जो न्यूज़पेपर है द वर्ल्ड, ये तो इतने सालों से पब्लिश हुआ ही नहीं है, यानी कि ये पुराने समय में आया करता था, बहुत पहले ये द वर्ल्ड नाम का न्यूज़पेपर पब्लिश हुआ करता था और अब तो बहुत सालों से ये पेपर पब्लिश ही नहीं हुआ है।
The lead story said something about President Cleveland. और फिर वो पेपर को देखते हैं और जो फ्रंट पेज पे जो, अ, फर्स्ट पेज होता है न्यूज़पेपर का, उस पे जो हेडलाइन थी, जो कवर पेज पे स्टोरी थी, वो पढ़ते हैं कि क्या न्यूज़ है। तो वो क्या देखते हैं, जो लीड स्टोरी थी, जो फ्रंट पेज पे सबसे पहले जो स्टोरी थी, जो आर्टिकल था, वो किसके बारे में था, वो प्रेसिडेंट क्लीवलैंड के बारे में था। और बच्चों जो प्रेसिडेंट क्लीवलैंड है ये भी उसी समय में प्रेसिडेंट थे, एटीन नाइन्टीज़ के टाइम ये प्रेसिडेंट थे यूएस के। I have found that front page since in the public library files. अब नरेटर कह रहे हैं कि ये जो न्यूज़पेपर था द वर्ल्ड, इसका जो फ्रंट पेज था इन्होंने इससे पहले कहाँ देखा था, पब्लिक लाइब्रेरी की फाइल्स में ही देखा था। यानी कि ये न्यूज़पेपर उस समय पब्लिश होना बंद हो चुका था और ये उन्होंने बस लाइब्रेरी की फाइल्स में लगा हुआ देखा था कि हाँ कभी इस, इस तरह का भी न्यूज़पेपर पब्लिश हुआ करता था। And it was printed June 11, 1894। और ये जो न्यूज़पेपर उन्होंने देखा, उन्होंने फिर उसकी डेट पढ़ी और वो क्या डेट थी, वो डेट थी जून 11, 1894। तो जो नरेटर हैं चार्ली, वो कहाँ पहुँच गए थे, वो पहुँच गए थे पास्ट में, बहुत पहले। और वो कौन सा डे था, वो था 11 जून 1894 का दिन था। तो इसे कहते हैं बच्चों टाइम ट्रेवल करना। टाइम ट्रेवल के थ्रू हम पास्ट में या फिर फ्यूचर में चले जाते हैं। तो ये था चार्ली का एक्सपीरियंस। वो इतने सालों पीछे पहुँच चुके थे, वो पास्ट में पहुँच चुके थे। 11 जून 1894 के दिन वो पहुँच चुके थे। I turned toward the ticket windows, knowing that here on the third level at Grand Central, I could buy tickets that would take Louisa and me anywhere in the United States we wanted to go. तो अब चार्ली बिल्कुल श्योर हो चुके थे कि वो जहाँ पर हैं वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का थर्ड लेवल है और ये वो लेवल है जो कि पास्ट में था, यानी कि ये अब से बहुत पहले के समय का लेवल है और यहाँ पे सारी चीज़ें, सारे व्यक्ति जो हैं वो पास्ट के हैं। तो फिर ऐसे में जो नरेटर है वो क्या करते हैं, वो टिकट विंडो की तरफ जाते हैं, जहाँ से टिकट मिलते हैं वो वहाँ पे जाते हैं। और ऐसा क्यों? क्योंकि वो जानते थे कि ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का थर्ड लेवल है, यहाँ से वो टिकट खरीद सकते थे। किसके लिए? अपने खुद के लिए और अपनी वाइफ लुइजा के लिए। और कहाँ जाने के लिए? यूनाइटेड स्टेट में एनीवेयर, कहीं भी जाने के टिकट्स वो यहाँ से खरीद सकते थे, जहाँ कहीं भी वो जाना चाहें। तो बच्चों यही बात शो करती है कि जो नरेटर थे वो एक्चुअल में एस्केप चाहते थे। उनकी जो प्रेजेंट लाइफ थी वो अपनी प्रेजेंट लाइफ से बहुत ज़्यादा परेशान थे, उनकी लाइफ में बहुत सारे, अ, वरीज थी, टेंशन था, स्ट्रेस था और वो उस रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे, वो उससे भागना चाहते थे। तो जब उन्होंने अपनी इमेजिनेशन में देखा कि वो एक थर्ड लेवल पे पहुँच चुके हैं और ये कौन सी दुनिया है, ये कौन सा वर्ल्ड है, पास्ट के समय का है, 1894 का है। तो उनको लगा कि अब जब मैं यहाँ आ, यहाँ तक पहुँच चुका हूँ तो मैं यहाँ से दो टिकट ले लेता हूँ अपनी और अपनी वाइफ के लिए, ताकि हम यहाँ से बहुत दूर कहीं जा सकें, ऐसी जगह जा सकें जहाँ हमारी लाइफ में थोड़ी सी शांति हो और हमारी लाइफ बहुत ही स्मूथली चले, ऐसी जगह हम जा सकें। इन द ईयर 1894, तो वो चाहते थे कि वो भी प्रेजेंट से बच के पास्ट में चले जाएं, 1894 में कहीं भी चले जाएं। अब जब उनको अपॉर्चुनिटी मिली है, उन्होंने वो लेवल ढूंढ लिया है पास्ट, जहां से हम पास्ट में जा सकते हैं, तो उन्होंने सोचा कि अब मैं दो टिकट्स ले लेता हूं और मैं अपनी वाइफ के साथ 1894 के समय में कहीं भी चला जाऊंगा यहाँ से ट्रेन के टिकट लेके। And I wanted two tickets to Galesburg Illinois. और वो कहाँ जाना चाहते थे? तो वो चाहते थे कि वो दो टिकट ले लें, कहाँ तक के लिए? गेल्सबर्ग इलिनॉइस के लिए। तो ये वो जगह है जहाँ नरेटर का बचपन बीता था। बचपन में अपने ग्रैंडफादर के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ ये यहीं रहा करते थे। और अभी वो कहाँ रहते थे? हमने पढ़ा था वो न्यूयॉर्क में रहा करते थे। दो जगहों के बीच में क्या क्या डिफरेंस है। न्यूयॉर्क जो सिटी है वो एक बहुत बड़ी मॉडर्न सिटी है और जो गेल्सबर्ग है ये एक छोटा सा पुराना टाउन है। तो यहाँ, यहाँ पे राइटर हमें ये दिखाना चाह रहे हैं कि जो न्यूयॉर्क की लाइफ है वो कैसी है, वहाँ पे इतनी टेंशन, इतना स्ट्रेस है, इतनी वरीज हैं सबकी लाइफ में कि वहाँ से नरेटर एक एस्केप चाहते थे और वो जाना चाहते थे गेल्सबर्ग जो कि एक छोटा सा टाउन है, और वहाँ जाके वो एक पीसफुल लाइफ जीना चाहते थे। तो नरेटर चार्ली चाहते थे कि वो दो टिकट ले लें और अपनी वाइफ को लेके वो गेल्सबर्ग इलिनॉइस चले जाएं और वहीं पर वो रहें। Have you ever been there? आगे नरेटर हमें कह रहे हैं कि क्या आप कभी गेल्सबर्ग गए हैं? क्या आपने कभी गेल्सबर्ग को देखा है? क्या आप जानते हैं कि गेल्सबर्ग कैसी जगह है? It's a wonderful town still. तो आगे वो हमें बता रहे हैं कि गेल्सबर्ग क्या जगह है, क्यों वो गेल्सबर्ग जाना चाहते थे। तो वो कह रहे हैं कि गेल्सबर्ग एक बहुत वंडरफुल टाउन है, बहुत ब्यूटीफुल टाउन है, with big old frame houses. और वहाँ पे जितने भी घर हैं वो कैसे हैं? फ्रेम हाउसेज। फ्रेम हाउस बच्चों इस तरह का होता है, ये वुड का बना हुआ होता है। तो ये टाउन था बिल्कुल पुराने समय में जिस तरह के घर होते थे, और जहाँ यहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन भी नहीं थी, बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं थी, बहुत ज़्यादा व्हीकल्स नहीं थे, इसलिए लाइफ इतनी पीसफुल थी, इतनी स्मूथ थी। तो यहाँ पे जो घर थे वो भी कितने इस तरह के बहुत ही ब्यूटीफुल वुडन के बने हुए घर थे, जिन्हें कहते हैं फ्रेम हाउस। ह्यूज लॉन्स, और सभी घरों में बहुत बड़े बड़े लॉन लगे हुए थे जहाँ पे आराम से, अ, इवनिंग में, मॉर्निंग में सब बैठा करते थे। एंड ट्रेमेंडस ट्रीज, और इसके अलावा सभी घरों में क्या थे? ट्रेमेंडस कहते हैं बहुत बड़े विशाल, तो बहुत बड़े बड़े पेड़ लगे हुए थे।
हुज ब्रांचेस मीट ओवरहेड, और वो पेड़ इतने बड़े थे कि उनकी जो ब्रांचेस थी, उनकी जो शाखाएं थी, वो क्या हो जाती थी, ओवरहेड, ऊपर जाके आपस में मिल जाती थी। एंड रूफ द स्ट्रीट्स, और इस तरह मिल जाती थी कि जो नीचे की सड़क है उसके ऊपर वो कवर हो जाती थी पूरी तरह से, एक तरह से वो उसका रूफ, उसकी छत बन जाती थी। जैसे बच्चों सपोज ये एक रास्ता है और यहाँ पे ट्रीज उगे हुए हैं और इनकी जो ब्रांचेज हैं वो इतनी ज़्यादा फैली हुई हैं कि वो आपस में मिल गई। अब ऐसे में यहाँ से जो गुजर रहे हैं उनके ऊपर क्या है, इन ब्रांचेस की रूफ है, यानी कि छत है। तो जो नरेटर है वो बता रहे हैं कि गेल्सबर्ग एक, एक बहुत अच्छा टाउन है, बहुत ब्यूटीफुल टाउन है और वहाँ पे बहुत ग्रीनरी है और लोग अभी भी वहाँ बहुत ही पीसफुली रहते हैं। वहाँ नेचर को लोग सभी एडमायर करते हैं, इसीलिए सभी ने घरों में अपने बड़े-बड़े लॉन लगा रखी हैं, बहुत बड़े-बड़े वहाँ पे ट्रीज़ हैं। तो इस तरह क्या वहाँ पर जीवन है। And in 1894 summer evenings were twice as long. आगे वो कह रहे हैं कि जो 1894 का समय था उस समय जो समर की इवनिंग हुआ करती थी वो आज की इवनिंग से लंबी थी। और कितनी लंबी, ट्वाइस यानी दुगुनी लंबी, यानी वो कह रहे हैं कि आज का जो समय है इससे दुगुनी लंबी इवनिंग तब हुआ करती थी। तो बच्चों इवनिंग तो वैसे ही है, तब भी दिन में 24 आवर्स होते थे, अब भी दिन में 24 आवर्स होते हैं, लेकिन इवनिंग लंबी होने का ये मतलब है आज के समय में लोग अपने काम में इतने उलझे हुए हैं कि वो लेट नाइट तक घर नहीं आते, वो अपने ऑफिस में अपने काम में लगे रहते हैं। लेकिन उस समय लोग टाइम निकाला करते थे, काम भी करते थे, लेकिन अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए वो टाइम निकाला करते थे और इवनिंग का समय वो घर पे स्पेंड किया करते थे। तो उस समय लगा करता था कि हाँ अब इवनिंग टाइम है, अब सब घर पे हैं, सब एक साथ बैठ के इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन अब की जो लाइफ है न्यूयॉर्क में वो इस तरह की है कि इवनिंग, मॉर्निंग भी ऑफिस में निकलती है, इवनिंग भी ऑफिस में निकलती है, तो पता ही नहीं चलता कब इवनिंग हो गई। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि एक्चुअल में उस समय दिन लंबे हुआ करते थे, उस समय भी 24 आवर्स थे, लेकिन राइटर ये कहना चाह रहे हैं कि उस समय लोगों की लाइफ में इतनी दौड़ भाग नहीं थी, इतने ज़्यादा लोग मनी के पीछे भागा नहीं करते थे, बल्कि वो दिन में काम करते थे तो शाम का समय वो घर पे स्पेंड किया करते थे, अपनी फैमिली को वो टाइम दिया करते थे। तो इसलिए राइटर कह रहे हैं कि उस समय की जो इवनिंग हुआ करती थी वो आज की इवनिंग से ट्वाइस लॉन्ग, दुगुनी लंबी हुआ करती थी। And people sat out in their lawn, और शाम के समय लोग क्या करते थे, जो उनके घरों के बाहर लॉन लगे हुए थे, गार्डन्स थे, वहाँ पे वो बैठा करते थे। द मैन स्मोकिंग सिगार्स, और बैठ के वो आपस में इंजॉय किया करते थे, कोई किसी तरह की भाग दौड़, टेंशन, वरीज कुछ भी नहीं हुआ करती थी। और आपस में बैठ के सब लोग साथ में, जितने भी मेल होते थे वो सभी तो सिगार स्मोक किया करते थे। एंड टॉकिंग क्वाइटली, और आपस में खूब सारी बातें किया करते थे शांति से। The woman waving palm leaf fan, और जो फीमेल होती थी, जो महिलाएं होती थी, वो क्या क्या करती थी, वो पाम लीफ से बने हुए फ़ैन को वेव करती थी, यानी हिलाती रहती थी अपने हाथों में लेके।
तो बच्चों इस तरह के फ़ैन होते हैं जो कि बने हुए होते हैं किससे, जो पाम, अ, ट्री होता है उसकी लीफ से ये फ़ैन बने हुए होते हैं। तो इस तरह के फ़ैन को वो हाथ में लेके वेव करती थी, हिलाती रहती थी और जो जितने भी पुरुष हुआ करते थे, मेल्स हुआ करते थे, वो बैठ के सिगार स्मोक किया करते थे और सब आपस में बैठ के बातें किया करते थे। With the fireflies all around. और इसके अलावा सब जगह वहाँ गार्डन था, लॉन था, ट्रीज़ लगी हुई थी, ग्रीनरी थी इतनी ज़्यादा। तो उन सभी ट्रीज़ में क्या होते थे, फायरफ्लाइज हुआ करते थे। फायरफ्लाइज बच्चों आपने देखा होगा इस तरह के छोटे-छोटे इंसेक्ट होते हैं जो कि रात में अंधेरे में क्या करते हैं, शाइनिंग करते हैं। इनमें से एक तरह की लाइट निकला कर, निकला करती है। और वहाँ पे इतनी ग्रीनरी थी और ग्रीनरी भी थी और किस तरह का पॉल्यूशन नहीं था, किसी तरह का शोर नहीं था, इतनी शांति थी कि उन्हीं घरों में, में जो लॉन लगे हुए थे उन घरों में फायरफ्लाइज भी आया करती थी। और इस वहाँ पे वो उन, अ, गार्डन में जो ट्रीज थे वहाँ पे फायरफ्लाइज उगा, उड़ा करती थी। और इस तरह वो एक बहुत ही पीसफुल वर्ल्ड था। तो ये बिल्कुल एक डिफरेंस हमें बताया गया है, जो प्रेजेंट लाइफ है न्यूयॉर्क की, उस लाइफ से बिल्कुल ऑपोजिट लाइफ थी गेल्सबर्ग की पुराने समय में। तो न्यूयॉर्क का जो प्रेजेंट लाइफ है जो कि फुल ऑफ वरीज है, लोग एक बिल्कुल रेस की तरह भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, बिल्कुल उनके पास टाइम नहीं है अपनी लाइफ इंजॉय करने के लिए। लेट नाइट तक वो ऑफिस में ही रहते हैं, काम पे लगे रहते हैं। तो इससे बिल्कुल अपोजिट लाइफ थी गेल्सबर्ग की, जब लोगों की लाइफ में शांति थी, उनके पास टाइम था अपनी लाइफ इंजॉय करने के लिए, आपस में बैठ के बातें करने के लिए। और आज की लाइफ में नेचर बिल्कुल भी नहीं है, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, पॉल्यूशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है। लेकिन पुराने समय में लोग नेचर की वैल्यू करते थे, अपने घरों में ट्रीज लगाते थे, लॉन लगाते थे और नेचर को एंजॉय करते थे, वहाँ पे बैठ के टाइम भी इंजॉय करते थे। तो ये डिफरेंस है बिल्कुल प्रेजेंट न्यूयॉर्क लाइफ में और पुराने समय के गेल्सबर्ग में। तो इसीलिए नरेटर ने जब सोचा कि मैं यहाँ आ चुका हूँ थर्ड लेवल पे, तो अब मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी है कि मैं टिकट ले लेता हूँ और मैं भी पहुँच जाता हूँ Galesburg. To be back there with the First World War still 20 years off and World War Second over 40 years in the future. और ये वो समय था जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट होने में अभी भी 20 ईयर बाकी थे और सेकंड वर्ल्ड वॉर होने में तो लगभग 40 ईयर से भी ज़्यादा का समय बाकी था। तो ये जो मेन डिफरेंस है, इस डिफरेंस का रीज़न राइटर यही बता रहे हैं कि बाद में इतना ज़्यादा वायलेंस बढ़ गया था, वर्ल्ड वॉर वन हो गई थी, वर्ल्ड वॉर टू हो गई थी, लेकिन ये जो गेल्सबर्ग का समय है 1894 का, ये वो समय था जब वर्ल्ड वॉर वन होने में भी 20 इयर्स बाकी थे और वर्ल्ड वॉर टू में तो 40 से भी ज़्यादा इयर्स का समय था। इसीलिए लोगों की लाइफ में इतनी शांति थी और इतना आराम था।
I wanted two tickets for dad. तो नरेटर अब बहुत चाहते थे कि उन्हें भी दो टिकट मिल जाएं किसी भी तरह, तो वो भी इस प्रेजेंट लाइफ से दूर कहीं चले जाएं। The clerk figured the fare. तो वो टिकट विंडो पे जाते हैं और वहाँ जाके वो कहते हैं कि गेल्सबर्ग की दो टिकट चाहिए। तो वहाँ पे जो क्लर्क काम कर रहा था वो फेयर कहते हैं किराया, तो वो किराया कैलकुलेट करता है कि अच्छा दो टिकट के लिए गेल्सबर्ग तक का किराया क्या होगा, वो उसको कैलकुलेट करता है। He glanced at my fancy headband, लेकिन साथ ही वो क्या करता है, अब जब नरेटर यहाँ पे आए थे थर्ड लेवल पे तो उन्हें बाकी सबके कपड़े, बाकी सबकी हेयर स्टाइल कितनी अलग लग रही थी, तो उसी तरह से उन सब लोगों के लिए भी नरेटर की हेयर स्टाइल, नरेटर के कपड़े भी बिल्कुल डिफरेंट थे, उन्होंने भी ऐसे कपड़े कभी नहीं देखे थे। तो जब क्लर्क देखता है कि नरेटर ने, हमने पढ़ा था ना पहले कि इन्होंने एक स्ट्रॉ हैट लगा रखी थी और उस पर एक फैंसी बैंड लगा रखा था, तो जब उस क्लर्क ने नरेटर के फैंसी हेड बैंड को देखा तो उसको भी लगा कि अरे इसने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, तो उसने बहुत ही ध्यान से देखा कि इसके कपड़े हम सबसे इतने अलग क्यों हैं। But he figured the fare. तो उसने देखा तो बहुत ध्यान से, लेकिन उसने कुछ नहीं पूछा और उसने कैलकुलेट करके बता दिया कि दो टिकट का कितना फेयर, कितना किराया होगा। And I had enough for two coach tickets one way. और जो नरेटर हैं जब उन्होंने सुना कि अच्छा इतना फेयर होगा और वो देखते हैं कि उनके पास उस समय कितने रुपए थे, तो उन्होंने क्या देखा कि उनके पास दो टिकट के लिए तो इनफ रुपए थे और दो टिकट उनको कैसे चाहिए थे, वन वे के चाहिए थे। वन वे यानी उनको वापस नहीं आना था और सिर्फ उनको गेल्सबर्ग जाना था, तो ओनली वन साइड के दो टिकट के लिए उनके पास पर्याप्त रुपए थे। तो वो वापस न्यूयॉर्क वाली लाइफ में आना ही नहीं चाहते थे, तो उनको वापसी के टिकट नहीं चाहिए थे, सिर्फ वन वे वन साइड के टिकट चाहिए थे, सिर्फ न्यूयॉर्क से गेल्सबर्ग तक जाने के उनको टिकट चाहिए थे और दो टिकट के लिए जितने रुपए चाहिए थे उतने रुपए उनके पास थे। But when I counted out the money and looked up, the clerk was staring at me. तो उनके पास उस समय रुपए तो थे दो टिकट के, उन्होंने अपने रुपए काउंट करे और काउंट करके जब उन्होंने रुपए अपने आगे बढ़ाए तो जो क्लर्क था वो, अ, नरेटर को बहुत ज़्यादा स्टेयर कर रहा था, एक टक देखे जा रहा था, उसको बहुत ज़्यादा घूर रहा था। He nodded at the bills, और उन बिल्स को देख के, बिल्स यानी वो जो नोट थे, रुपीस थे, उन नोट को देख के वो अपना नोट यानी सिर हिलाता है। That ain't money mister, और कहता है मिस्टर ये हमारी करेंसी नहीं है, ये हमारा मनी नहीं है। तो बच्चों ये बहुत पास्ट की बात है, तो उस समय की जो करेंसी थी, उस समय जो नोट चला करते थे वो नोट अब नहीं चला करते हैं और अब स-, अब के जो नोट थे वो तब तक स्टार्ट नहीं हुए थे। तो दोनों समय की जो करेंसी थी, जो नोट थे वो बिल्कुल डिफरेंट थे। तो जब क्लर्क ने देखा कि नरेटर के जो नोट हैं वो उनके समय के नहीं हैं, उन्होंने ऐसे नोट कभी देखे ही नहीं, तो उनको लगा कि ये नकली नोट हमें दे रहा है। तो उसने कहा कि मिस्टर, ये हमारे नोट, ये हमारी करेंसी नहीं है। He said, उसने कहा, and if you are trying to skin me, आगे उसने कहा कि ये हमारी करेंसी नहीं है, ये असली नोट नहीं है, और अगर तुम मुझे स्किन यानी अगर तुम मुझे चीट करना चाह रहे हो, अगर तुम मुझे, अ, बेवकूफ़ बनाना चाह रहे हो, you won't get very far, तो तुम यहाँ से बच के नहीं जा पाओगे। And he glance at the cash drawer beside him, और ऐसा कह के उसने उसके पास जो कैश ड्रॉर रखी हुई थी जहाँ पे उसका सारा उसकी सारी करेंसी थी, जो उसने मनी जितने भी इकट्ठे किए थे टिकट दे के वो सब रखे हुए थे, उसने उस ड्रॉर की तरफ देखा। Of course, the money was old style bills, half again as big as the money we use nowadays and different looking. तो नरेटर कह रहे हैं कि हाँ, ऑफ कोर्स उस समय की जो करेंसी थी वो आज की करेंसी से बिल्कुल डिफरेंट थी। तो वो उस समय की जो नोट थे वो बिल्कुल ओल्ड स्टाइल वाले जो पहले के समय में चला करते थे वो वाले नोट थे, और जिन नोट को हम नाउअडेज आज इस समय यूज़ करते हैं उन नोट से वो तो हाफ बिग थे, यानी कि जितने बड़े हमारे आज के समय के नोट हैं उसके तो हाफ ही वो नोट उस समय चला करते थे, और इसके अलावा वो हमारे नोट से बहुत ज़्यादा डिफरेंट लग रहे थे। तो नरेटर को रियलाइज़ होता है कि हाँ, करेंसी तो बिल्कुल अलग थी उस समय, जो करेंसी उनके पास थी उनकी पॉकेट में वो नोट उस समय के नोट से बिल्कुल ही अलग थे। I turn away and get out fast. तो नरेटर कुछ भी नहीं बोलते, उनको लगा वो कैसे समझाएगा कि उसके पास ये करेंसी कैसे आ गई और वो उसके कपड़े ऐसे क्यों हैं, तो उसको लगा कि मैं कुछ बोलूँगा तो और आगे क्वेश्चन आएंगे और मैं कैसे आंसर दे पाऊँगा, तो वो कुछ भी नहीं बोलते हैं और वहाँ से जल्दी से निकल जाते हैं। There is nothing nice about jail even in 1894। और वो सोचते हैं कि आ, आ, जो जेल है वो तो किसी भी समय में अच्छी नहीं होती, चाहे वो 1894 ही क्यों ना हो। यानी कि नरेटर बहुत ज़्यादा उनको अच्छा लग रहा था कि वो 1894 में आ गए हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि अगर ये क्लर्क मुझे पकड़ के जेल में डाल देता तो जेल तो कभी भी अच्छी नहीं होती, भले ही वो 1894 की जेल ही क्यों ना हो। तो इसीलिए वो चुपचाप वहाँ से चले जाते हैं, वो क्लर्क से कुछ नहीं कहते ताकि क्लर्क और क्वेश्चन ना पूछे, वो चुपचाप वहाँ से चले जाते हैं क्योंकि उनको लगा कि क्लर्क उनको फ्रॉड समझेगा, क्लर्क को नहीं शायद ये समझा होगा कि ये नकली रुपए हमें दे रहा है और वो, अ, नरेटर को जेल तक पहुंचा सकता था और नरेटर जेल बिल्कुल भी नहीं जाना चाहते थे, इसीलिए वो बिना कुछ बोले वहाँ से चले जाते हैं।
तो बच्चों, अब नरेटर सच में 1894 में क्या सच में पहुँचे थे या ये उनकी इमेजिनेशन थी, और आगे क्या होता है, क्या वो गेल्सबर्ग तक पहुँच पाते हैं या फिर वो रियलिटी को एक्सेप्ट कर पाते हैं, हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। See you in the next video. Thank you.